नमस्कार दोस्तों तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती उनचास पाँच सौ अड़सठ पदों के लिए। एक दोस्तों विशेष सूचना है, वो सूचना ये है दोस्तों कि आज की इस वीडियो में मैंने आपके सारे सवालों का जवाब देना है। वो किस टाइप से आपका हर सवाल दोस्तों इस वीडियो में मैंने शामिल किया है। पहले मैं आपको थोड़ी जानकारी प्रोवाइड करा दूं, फिर आपके जो सवाल उठ के आ रहे होंगे आपके दिमाग में, वो यही सवाल आ रहे होंगे जो कि मैंने इस वीडियो में आपके लिए पुट किए हैं। आप देखिए जा, और सभी के जवाब मैं आपको देने वाला हूं इस वीडियो में। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हाल फिलहाल में जो मास्टर आंसर की इनके द्वारा जारी की गई है वो दोस्तों बहुत ही गलतियों से भरी हुई है। वरना दोस्तों किसे नहीं पता कि उत्तराखंड राज्य कब बना था, ठीक है। तो गलतियों से भरी हुई है ये दोस्तों, जानबूझकर किया गया है ऐसा। जानबूझकर क्यों किया गया है मैं आपको बता रहा हूँ। जानबूझकर इसलिए किया गया है दोस्तों, अभी आप कितने अभ्यर्थी शामिल हो आप सब जानिए, थोड़ा गौर कीजिए इस बात पर। और मैं आपको ये भी बता दूं उसे बताने से पहले कि आपका जो रिजल्ट है ना वो लोकसभा चुनाव से पहले दोस्तों जारी नहीं करेंगे। ये किस वजह से नहीं करेंगे मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों, बिल्कुल खोल के एक एक बात बताऊंगा इस वीडियो में दोस्तों, बिल्कुल आपके फेवर की। तो वो दोस्तों ये है, अभी आप दोस्तों इसमें सत्रह लाख के समथिंग शामिल हो, ठीक है। कितने शामिल हो? सत्रह लाख के समथिंग। अगर इन्होंने रिजल्ट जारी कर दिया तो क्या होगा दोस्तों? और फिजिकल के लिए या डीबीपीएसटी के लिए कितने बच्चों को लेने वाले हैं ये? मात्र एक लाख पाँच हज़ार को लेने वाले हैं, लगभग एक लाख पाँच हज़ार। थोड़े ऊपर भी हो सकते हैं और थोड़े नीचे भी हो सकते हैं, ठीक है। तो अब एक बात बताइए, आप सभी लोग खुद समझदार हो, समझिए कि अभी सत्रह लाख लोग शामिल हैं, उनमें से ये डेढ़ लाख का अगर सिलेक्शन कर दें तो लोकसभा चुनाव पर क्या फ़र्क पड़ेगा? चुनाव तो बिगड़ जाएगा इनका, क्योंकि दोस्तों आप सभी लोग वोट दे दोगे फिर इनको नहीं दोगे। तो ये जो मास्टर आंसर की जारी की गई है ये जानबूझकर जारी की गई है, वरना दोस्तों बोर्ड में क्या कोई अधिकारी नहीं होता? बहुत बड़े-बड़े अधिकारी होते हैं, क्या उनकी समझ में नहीं आया? ये सब कुछ प्लान के तहत हुआ है दोस्तों। आप सभी लोग जानिए, सहयोग कीजिए हमारा, ठीक है। तो हम आपके हित की बात कर रहे हैं इस वीडियो में, अपने हित की बात नहीं कर रहे हैं। तो सत्रह लाख शामिल हो अभी आप, अगर मेरिट जारी कर दी या मेरिट लगा दी तो दोस्तों कितने रह जाएंगे? एक लाख पाँच हज़ार रह जाएंगे। अच्छा, फिर तो इनका गेम ओवर हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों ये चुनावी मुद्दा है, चुनाव का माहौल जो है वो ख़राब हो जाएगा अगर इस तरीके से रिजल्ट इन्होंने जारी कर दिया। मैं आपको बिल्कुल आपके एक एक सवाल का जवाब दूंगा। आपका कोई अगर जवाब बच जाता है तो आप खुद भी कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, बेझिझक पूछिए, जवाब दूंगा। लेकिन दोस्तों थोड़ा लहजे में पूछिए और ये पूछिए कि किस प्रकार से सफलता मिल सकती है, क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते हैं, कोर्ट में जाना चाहिए, नहीं जाना चाहिए। तो मैं आपको एक सलाह देता हूं दोस्तों, अभी आप कोर्ट में मत जाइए, अभी आप थोड़ा वेट कीजिए इनका कि ये आगे क्या करते हैं, इसमें जो है सुधार करते हैं या नहीं करते हैं। अगर सुधार नहीं करते हैं दोस्तों तो हंड्रेड वन परसेंट भर्ती कोर्ट में जाएगी। क्यों जाएगी? क्योंकि दोस्तों जिसमें गलत है वो गलत वाले चुप नहीं बैठेंगे, ठीक है। वरना दोस्तों आप सभी को पता है उत्तराखंड राज्य कब बना था, ये आप सभी को पता है। एग्जाम्पल के लिए इस पर तो कोर्ट में भर्ती चली जाएगी। तो अभी आप कोर्ट मत जाइए, मैं नहीं बोलूँगा कि आप कोर्ट जाइए, अभी मत जाइए, वेट कीजिए, सुधार करेंगे, ये बिल्कुल करना पड़ेगा, इनकी मजबूरी है। लेकिन फ़िलहाल में दोस्तों इनकी मजबूरी है कि इनको चुनाव बनाना है, तो चुनाव बनाने के लिए सत्रह लाख में से डेढ़ लाख का अभी सिलेक्शन नहीं करेंगे, ठीक है। सिलेक्शन करेंगे लेकिन लोकसभा चुनाव के बाद ही आपका ये दोस्तों रिजल्ट देंगे, वो भी हर हाल में। आप समझिए, थोड़ा मेरे को सहयोग कीजिए, ठीक है। मैंने आपके सवालों का जवाब देना है इस वीडियो में। मैं आपको सवाल दिखा रहा हूं दोस्तों, तो चलिए मैं आपको सवाल दिखा रहा हूं जो आपके दिमाग में रह रहकर उठ के आ रहे होंगे। देख लीजिए, पहला सवाल यही उठ के आ रहा होगा आपके दिमाग में कि क्या मास्टर आंसर की दोबारा से जारी होगी? तो बिल्कुल होगी, बिल्कुल दोबारा से जारी होगी, करेक्शन होगा बिल्कुल, वरना जो है दोस्तों उलट पलट हो जाएगी, गेम ओवर हो जाएगा। ये मास्टर आंसर की इनको दोस्तों जारी करनी ही होगी। तो पहले सवाल का जवाब आपको मिल गया कि मास्टर आंसर की दोबारा से जारी होगी, ठीक है। दूसरा, सत्रह लाख अभ्यर्थी अभी दोस्तों इसमें शामिल हैं। फिलहाल में अभी जिनका डीवीपीएसटी में मतलब सिलेक्शन होना है उन सत्रह लाख में से ही होना है, ठीक है। तो सत्रह लाख अभी अभ्यर्थी शामिल हैं। फिजिकल के लिए कुल लेने हैं एक लाख पाँच हज़ार, तो मामला खराब हो जाएगा अगर डेढ़ लाख ले लिए तो सत्रह लाख क्या करेंगे, जो बचे हुए रह जाएंगे साढ़े पंद्रह लाख, वो दोस्तों वोट नहीं देंगे इनको, तो वोट बनानी है इनको, समझ में आ रहा, ठीक है। अगला, क्या लोकसभा चुनाव से पहले रिजल्ट घोषित होगा? तो मैं आपको दोस्तों बता दूं, निराश मत होना, हताश मत होना, वीडियो को लाइक मत करना। थोड़ा तो दोस्तों हल्का सा दोस्तों यहाँ पर आपको बुरा लगेगा, लेकिन मैं बोलूँगा वही बात जो बिल्कुल हकीकत है। तो क्या लोकसभा चुनाव से पहले रिजल्ट घोषित होगा? नहीं होगा। अगर लोकसभा चुनाव से पहले इन्होंने रिजल्ट घोषित कर दिया तो इनका चुनाव खराब, ठीक है। आप जो साढ़े पंद्रह लाख बच जाओगे वो वोट नहीं दोगे इनको, समझ में आ रही है ना? तो आपकी समझ में आ गया हो दोस्तों। क्या ये प्रश्न सही होंगे जो गलत हैं? बिल्कुल होंगे, करना होगा, कोर्ट चले जाएंगे बच्चे, इनकी ऐसी की तैसी कर देंगे। तो दोस्तों ये सब कुछ प्लानिंग के तहत हुआ है, जो आपकी आंसर की एज इट इज़ जारी की गई है, ये प्लान है, बिल्कुल प्लान, ठीक है। ये लोकसभा चुनाव बनाया है इन्होंने। और दोस्तों थोड़ा निराश मत होइए, मुझे भी थोड़ा कहने में संकोच हो रहा है कि आपका जो रिजल्ट है वो लोकसभा चुनाव से पहले दोस्तों ये जारी नहीं करेंगे। और लोकसभा चुनाव से पहले जारी करने से पहले रिजल्ट में रिजल्ट जारी करने से पहले दोस्तों ये आपकी जो आंसर की कल जारी की गई है इसे संशोधित करेंगे, ठीक है ना। पहले मास्टर आंसर की संशोधित होगी जब रिजल्ट जारी होगा आपका, वरना दोस्तों अगर ऐसे ही इन्होंने रिजल्ट जारी कर दिया तो भर्ती कोर्ट में अटक जाएगी। तो अभी आप थोड़ा वेट कीजिए, क्या करते हैं अगले स्टेप का इंतजार कीजिए। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया है सब कुछ प्लानिंग के तहत हुआ है। अगर आपको समझ में आता है कि आपके भैया भाई ने, भैया भाई जो भी जो भी आप मानो मुझे, तो अगर मेरे को ये लगता है कि आप मुझे भाई समझते हो, ठीक है, तो आप दोस्तों वीडियो को डिसलाइक ना करोगे। अगर आपको नहीं लगता है कि जानकारी बिल्कुल ख़राब दी है तो आप वीडियो को डिसलाइक कर दीजिए, नो प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं दोस्तों। लेकिन सब कुछ प्लानिंग के तहत हुआ है, हर हाल में हुआ है। आप भी जान लीजिए, समझ लीजिए, अनजान बन के मत रहिए, चालाकी से काम ले रही है सरकार। तो दोस्तों वीडियो को प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि कोई भी अन्य जानकारी UP POLICE या किसी से भी रिलेटेड आए तो मैं सबसे पहले आपको वो प्रोवाइड करा दूं। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आप सभी का दिन शुभ हो और आप सभी को आगामी परीक्षाओं के लिए और आगामी UP POLICE और इस भर्ती के लिए जो भी अभ्यर्थी इसमें शामिल हैं, इन सभी को मेरी तरफ से दोस्तों best of luck, very very best of luck.